पहली रेड, हर्याना स्टीलाज की रेड, रोहिद गुलिया रेड करने आए हैं सबसे पहले, एक सूपर टेन लगा चुके हैं इस सीजन में और रिदम इन्होंने भी धीरे धीरे पकड़ लिया, जैसे जैसे सीजन बढ़ा पहली रेड, हर्याना में कडाके की ठंड पड़ रही है, तो मुझे उमीद है मक्ती की रोटी और सरसों का साग बीच में आधा किलो सफेद मखन डालके आप टीवी के सामने बैठे होंगे, और ये डैर्श देखिए, दोरों बहर गए, रेडर भी डिफेंडर भी, डिफेंड पीच्छे एक डिफेंडर आना चाहिए, अपने साथी को कोट में रखने के लिए, सुर्जीत के पैर कोट में रखने के लिए वो हुआ नहीं अक्षिन पैक शुरुवात पहली ही रेड में अक्षिन पहली ही रेड में तमिल तलाइवास का डिफेंस लीड करा सुर्जीत सिंग ने चे बीस स्कोर था ओ ये वापसी है प्रपंजन की क्या सूपर रेड है तलाइवास वाले भी बहुत देर तक इंतजार नहीं कर रहे है लगा था एक पलको की सूपर रेड होगी लेकिन दो पॉइंट मिलेंगे लेकिन ये दो पॉइंट भी ज़रूरी देखें किस तरह से थाइस पर अटाक किया लेकिन प्रपंजन लंबे कदके हैं तो मिड लाइन पार कर गए बहुत खुर्फूरती से की हर्याना स्टीलर्स ने परस्ट आपने जबर्दस्त डूओर डाइरेड अब आजिंग के फवार को पॉइंट लेना होगा डूओर डाइरेड स्पेशिलिस्ट बनते जा रहे हैं तमिल तलाइवास के लिए इस सीजन और पॉइंट यहां पर नहीं ले पाएंगे रोक लिया है सुपर टैकल हर्याना स्टीलर्स बहुत आत्म विश्वास मिलेगा इस सुपर टैकल से हर्याना को डिफेंस पहले नहीं चल रहा था शुरुआ की नंबर 12 ने मोहित ने और उनको तोड़ी वार्निंग भी मिलेगी अजिंक यह पवार की यह रेड देखें टच पॉइंट लेना ही होगा जल्दी रेड बूरी करेंगे तो पॉइंट लेने में आसानी होगी लेकिन समय ले रहे हैं सुरिंद नाडा को देखें लेट गॉर्नर से यहाँ पकड़ेंगे क्या इनकी चेन आएगी अजिंक किपवार के पास समय जा रहा है सुरिंद नाडा आए अजिंक किपवार पॉइंक ले गए लगातार छे मैचिस में तमिल तलाइवास को कोई हरा नहीं पाया है और यह इस सीजन में उनकी तीसरी जीत है और बड़ी ध्माकेदार जीत है